जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल, दोस्तों आप सभी का आपके अपनी चैनल में आपका बहुत स्वागत और आपका बहुत बहुत आभार है इस स्टूडियो में बात करेंगे बेरोजगारी के उपर और मेरा कहीं भी आपको किसी भी तरह से कुछ नीचा दिखाना मेरा कोई मकसद नहीं है क्योंकि बेरोजगार को बेरोजगार बोलना अच्छा नहीं लगता है अच्छा नहीं लगने से मेरा इंदर सेंस केना है क्योंकि मैंने भी वो चीज़े फील की है मैंने भी उस face को देखा है मैंने भी बहुत सारी चीज़ों को जहला है और मैं बहुत से लोगों से बात करता हूँ तो मुझे वो चीज बहुत फीले लेकिन मुझे ये लिखना जरूरी था इसलिए मैं नहीं लिखा है मैं आपको जरूरी इस वीडियो में दिमाग में बहुत सा टेंशन भी लेकर रखें तो सबसे पहली बात मैं आपको शेयर कर देना चाहता हूँ कि चाहे कैसे भी हालात हो दिमाग पर प्रेशर नहीं लेना है प्रेशर लेने से काम होते हैं मैं मान रहूँ कि यह होगा लेकिन दिमाग को जितना जब तक आप शान्त नहीं रखेंगे तब तक बहुत सी चीजे शान्त नहीं दिखाए लेगे दूसरी बात है कोशिश करना हमारे हाथ में फल हमारे हाथ में नहीं है वो भगवान के हाथ में है और इश्वर जो है वो सबका पाला नहार है तो ये बात अपने दिमाग में हमेशा बिठाए रखे कि उसने जन्म दिया है तो वो सभी व्रोस्ताइं हमारी करेगी हम केवल कर्म कर सकते हैं तीसरी बात है कि कोई काम बड़ा चोटा नहीं होता है आपके एजुकेशन का स्ट्रीम कुछ अलग है आप एक अलग स्ट्रीम में जा रहे हैं अभी फिलाल जो है मेन और मेन मूल्ब होता हो शकता है दो वक्त का गुजर बेसर होना चाहिए तो हमें उस पर फोकस होना चाहिए और अपना लक्ष वही होना चाहिए अब होता है कि हम जिस स्ट्रीम में होते हैं उसमें जॉब नहीं मिलती है तो हम परेशान होते हैं और बहुत भारत में और हमारे आसपास कहीं सारे लोगे जिन्होंने अपनी स्ट्रीम का एजुकेश नहीं जो भी काम मिले वो काम करके आगे बढ़ा है चोती बात है कि इस धर्मियान जो फर्जी वाड़े होते हैं जो लोगों को धोके में फ्रोड में आपकर आप यहां आए करें इन से थोड़ा साउधान ले क्योंकि हमारी जब हम मजबूर होते हैं तो इस मजबूरी के आपको एक अच्छा रूजगार मिलेगा आपके जीवन जो एक प्रटी पर आएगा थोड़े दिनों की बात है बस इस वक्त को खाट ले पूरी मेहनत करते हैं और बिलकुल घबरानी की कोई बात नहीं है जिनके साथ इश्वर होता है उनका कभी कुछ अहित नहीं होता है तो जैशिल महांकाल